Hello class twelfth students, determinant के थर्ड एक्सरसाइज के फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग आज की वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में बोला है कि हमें माइनर निकालना है, कोफैक्टर निकालना है इन दोनों determinants का। ठीक है, देखिएगा कैसे निकालेंगे, बहुत ही ईजी होता है ये। जैसे ये जो एलिमेंट है ये वन वन एलिमेंट है, ये वन टू एलिमेंट है, ये टू वन एलिमेंट है और ये टू टू एलिमेंट है। ठीक है, आपको ये पता होगा। तो लेट से आपको इस वाले एलिमेंट का माइनर निकालना है, आपको इस वाले एलिमेंट का क्या करना है, माइनर निकालना है, यानी आपको एम वन वन निकालना है। एम वन वन मतलब इस वन वन वाले एलिमेंट का माइनर। ठीक है, एम वन वन मतलब यहाँ पे वन वन वाला एलिमेंट है ना, जैसे यहाँ पे वन वन एलिमेंट होता है, यहाँ पे वन टू एलिमेंट होता है, यहाँ पे टू वन होता है, यहाँ पे टू टू होता है, आपको पता होगा। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट है, तो हमें इस एलिमेंट का माइनर निकालना है। तो जिस भी एलिमेंट का माइनर निकालना होता है वो जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर दीजिए। इस टू का हमें माइनर निकालना था तो ये जिस रो में था और जिस कॉलम में था उसे हाइड कर दिया। हमें जो भी दिख रहा है उसे हम लोग लिख देंगे। हमें दिख रहा है थ्री, तो थ्री ही माइनर हो जाएगा। क्लियर है। अब हम लोग इस सेकंड वाले का माइनर निकालेंगे, तो इसको हम लोग लिखेंगे एम वन टू। क्या लिखेंगे, एम वन टू, क्योंकि ये फर्स्ट रो सेकंड कॉलम में है। तो ये जिस रो में है और जिस कॉलम में उसे हाइड कर देते हैं। क्या दिख रहा है, ज़ीरो दिख रहा है, तो ज़ीरो ही माइनर हो जाएगा। ठीक है, सिमिलरली मान लीजिए जीरो का हमें माइनर निकालना है, तो ये सेकंड रो फर्स्ट कॉलम में है, यानी एम टू वन। ठीक, तो ये जिस रो में है और जिस कॉलम में उसे हाइड कर देंगे तो क्या दिख रहा है हमें, माइनस फोर दिख रहा है। ठीक है, माइनर हो जाएगा माइनस फोर। और वहीं अगर थ्री का माइनर निकालना है, थ्री का, तो थ्री जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर दीजिए। बेसिकली हमें एम टू टू निकालना है तो हमें टू मिलेगा। ठीक है, क्लियर है। तो इतना इजी होता है माइनर निकालना। क्वेश्चन बोला था कोफैक्टर भी निकालिए। ठीक है, तो सी वन वन लिखेंगे कोफैक्टर हो जाएगा, सी वन टू लिखेंगे कोफैक्टर हो जाएगा, सी टू वन लिखेंगे कोफैक्टर हो जाएगा, सी टू टू लिखेंगे तो कोफैक्टर हो जाएगा। ठीक है, तो कोफैक्टर में कुछ नहीं करना होता है, ये जो थ्री है ना वही सी वन वन में लिखिए। ठीक है, सब उतार दीजिए, थ्री ज़ीरो माइनस फोर और फिर टू। ये जो एम वन वन की वैल्यू आई है वो सी वन वन में डाल दीजिए, एम वन टू की वैल्यू आई है वो भी सी वन टू में डाल दीजिए, एम टू वन की वैल्यू आई है वो भी सी टू वन में डाल दीजिए, एम टू टू की जो वैल्यू आई है वो सी टू टू में डाल दीजिए। ठीक है, अब देखिएगा ये वन और वन को जोड़ने पे ई वन आएगा ना, तो ई वन जब आएगा तो आगे प्लस का साइन लगाना है। ठीक है, जैसे यहाँ पे वन और टू जब जोड़ेंगे तो ऑड आएगा, तो ऑड आएगा तो माइनस का साइन लगाना है। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे टू और वन जोड़ेंगे तो भी ऑड आएगा, तो ऑड आएगा तो किसका साइन लगाना है, माइनस का साइन लगाना है। और यहाँ पे टू और टू जोड़ेंगे तो ई वन आएगा, तो ई वन जब आएगा तो प्लस का साइन लगाना है। तो याद रखिएगा जब इवन रहेगा तो प्लस का साइन लगाना होगा और जब ऑड रहेगा तो माइनस का साइन लगाना होगा जब आप को फैक्टर निकालेंगे तो। ठीक है, को फैक्टर में बस कुछ नहीं करना होता है, माइनर वाला ही लिख दीजिए और साइन देख लीजिए कौन सा लगाना है। साइन लगाने का ये रूल है। ठीक है, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। प्लस थ्री मतलब थ्री होगा, माइनस ज़ीरो मतलब ज़ीरो ही होता है, माइनस माइनस प्लस फोर हो जाएगा और ये प्लस टू रहेगा। तो को फैक्टर्स आ जाएंगे थ्री ज़ीरो फोर और टू इस वाले डिटर्मिनेंट के। अब इसका निकालेंगे जो कि बहुत ही ईजी है। तो सबसे पहले हम लोग माइनर निकालेंगे इस वाले डिटर्मिनेंट का। तो फर्स्ट वाले एलिमेंट का माइनर निकालना है तो मैं क्या लिखूंगा, एम वन वन लिखूंगा। तो ये जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे। तो ये फर्स्ट रो में है, फर्स्ट कॉलम में है तो उसे हाइड कर देंगे, हमें डी दिखेगा। ठीक है, इसे हटाएंगे। फिर एम वन टू निकालेंगे, मतलब फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का माइनर यानी सी का माइनर। तो सी जिस रो में है और जिस कॉलम में उसे हाइड कर दीजिए, आपको बी दिख रहा होगा तो माइनर बी हो जाएगा। फिर इस बी का माइनर हमें निकालना है तो एम टू वन हो जाएगा। ठीक है, अब ये जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर दीजिए, आपको सी दिख रहा होगा तो सी माइनर हो जाएगा, है ना। उसी तरह अब हमें इस डी का माइनर निकालना है जिसको हम लोग एम टू टू से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो ये जिस रो में है और जिस कॉलम में हाइड कर दीजिए, आपको ए दिख रहा होगा तो यहाँ पे ए हो जाएगा। तो चारों एलिमेंट्स के माइनर निकल आए, को फैक्टर निकालना है तो मैं यहाँ पे लिखूँगा C one one, C one two, C two one, C two two equals to equals to, देखिएगा यही डी बी सी ए लिख देना है, डी बी सी ए। लेकिन जब पहले वाले में देखिए वन वन को जोड़ेंगे तो ई वन आएगा, तो ई वन आएगा तो प्लस का साइन, वन टू जोड़ेंगे तो ऑड आएगा तो मतलब माइनस का साइन, टू वन जोड़ेंगे तो ऑड आएगा मतलब माइनस का साइन, टू टू जोड़ेंगे तो ई वन आएगा मतलब प्लस का साइन। तो यही करना है हमें इस क्वेश्चन में और कुछ नहीं करना था। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिएगा। कमेंट बॉक्स में मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ उसका आंसर बताइएगा। ए टू थ्री एक्स, आप लोग को फैक्टर बताइएगा, cofactor of x comment box में, कमेंट बॉक्स में को फैक्टर ऑफ एक्स बताइएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।